sankshipt yog vasishth उपशम प्रकरण सर्ग तेरवा, चित्त की शांति के उपायों का युक्तियों द्वारा वर्णन। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, रघुनंदन, बिना जीती हुई मन सहित इंद्रियाँ शत्रु के समान है। इन्हें तब तक बारंबार जीत करके परमात्मा में लगाने का प्रयत्न करें जब तक अंतःकरण स्वयं ही परमात्मा के ध्यान में एकाग्र होकर के शुद्ध एवं प्रसन्न ना हो जाए। इस प्रकार साधन से नित्य प्रसन्न सर्वव्यापी दिव्य स्वरूप देवीश्वर परमात्मा का सदा साक्षात्कार हो जाता है और ऐसा होने पर सारी दुख दृष्टियाँ नष्ट हो जाती हैं। उस सगुण निर्गुण रूप पर ब्रह्म परमात्मा का साक्षात्कार होने पर हृदय ग्रंथि रूपी कुदृष्टियाँ जो मोह रूपी बीज की मुट्ठियाँ और नाना प्रकार की आपत्तियों की वृष्टियाँ हैं, नष्ट हो जाती हैं। नित्य आंतरिक विचार वाले और जगत को क्षण भंगुर देखने वाले पुरुष का अंतःकरण राजा जनक के अंतःकरण की तरह समय आने पर अपने आप ही शुद्ध हो जाता है। संसार से भयभीत हुए पुरुषों के लिए सच्चिदानंद घन परमात्मा के ध्यान रूप परम पुरुषार्थ को छोड़ करके न देव शरण देने वाला है, न कर्म, न धन आश्रय देने वाला है, न भाई बंधु। अपने उद्धार के लिए इनमें से कोई भी आश्रय लेने योग्य नहीं है, केवल एकमात्र परमात्मा ही शरण लेने योग्य है। तात, जो लोग विवेक, वैराग्य, विचार, उपासना और धर्म पालन आदि उत्तम कार्यों में भाग्य के अधीन रहते हैं तथा मिथ्या विपरीत कल्पनाएँ करते रहते हैं, उनकी मंदमति विनाश की ओर ले जाने वाली है, अतः उसका अनुसरण नहीं करना चाहिए। उत्तम विवेक का आश्रय ले अपने आत्मा का अपने ही द्वारा अनुभव करके परम वैराग्य से पुष्ट हुई पवित्र एवं सूक्ष्म बुद्धि रूप नौका द्वारा संसार सागर को पार करें। श्री राम, ये मैंने तुमसे आकाश से गिरने वाले फल के समान शीघ्रतापूर्वक होने वाली ज्ञान प्राप्ति का वर्णन किया है। ये ज्ञान अज्ञान रूपी वृक्ष को काट डालने वाला तथा निरतिशय सुख प्रदान करने वाला है। वांछिक अर्थात मन के अनुकूल और अवांछित अर्थात मन के प्रतिकूल वस्तु की आकाश आशंका रूपी चंचल वानरियां जिसे चित्त रूपी वृक्ष पर कूद फांद लगाए रहती हैं, उसमें शांति कहाँ से आ सकती? निष्कामता, निर्भयता, स्थिरता, समता, ज्ञान, निरीहता, निष्क्रियता, सौम्यता, निर्विकल्पता, धैर्य, मैत्री, मननशीलता, संतोष, मृदुता और मधुर भाषता, ये गुण है और उपादेय से रहित ज्ञानी पुरुष में बिना किसी वासना के रहते हैं। जैसे बहते हुए जल को बाँध से रोका जाता है, उसी प्रकार निकृष्ट विषयों की ओर दौड़ते हुए मन को विवेक वैराग्य के बल से विषयों की ओर से लौटाएँ और चित्त की बहिर्मुख वृत्ति को विवेक वैराग्य द्वारा अंतर्मुखी करें। श्री राम, मोह संसार को भूलकर फिर नहीं प्रस्फुटित होता और संसार चित्त को भुला करके फिर नहीं अंकुरित होता। खड़े होते, चलते, सोते, जागते, कहीं निवास करते, उछलते और गिरते पड़ते, ये दृश्य प्रपंच असत ही है। ऐसा मन में निश्चय करके इसके प्रति आस्था का परित्याग कर देना चाहिए। रघुनंदन, समता का भली भांति आश्रय ले प्राप्त हुए कर्तव्य का पालन करते हुए अप्राप्त का चिंतन न करके निर्द्वंद होके इस लोक में विचरना चाहिए। श्री राम, तुम ही सर्वज्ञ, तुम ही अजन्मा, तुम ही सबके आत्मा और तुम ही महेश्वर हो। तुम अपने चैतन्य स्वभाव से कभी अलग नहीं होते। तथापि तुमने इस प्रकार इस संसार का विस्तार किया है जिसने सद्रूप आत्मदृश्य में परमार्थ सतस्वरूपता की भावना करके सब ओर से दूसरी भावना का परित्याग कर दिया। वह पुरुष हर्ष, क्रोध और विषाद आदि से होने वाले दोषों से नहीं बनता, जो राग द्वेष से मुक्त है। मिट्टी के ढेले पत्थर और सन को समान समझता है और संसार की वासनाओं का त्याग कर चुका है, ऐसा योगी युक्त कहलाता है। वह जो कुछ करता, खाता, देता और नष्ट करता है, उन सब क्रियाओं में उसकी अहम भावना नहीं होती तथा वह सुख दुख में ही समान भाव रखता है, जो इष्ट और अनिष्ट की भावना का त्याग करके प्राप्त हुए कार्य को कर्तव्य समझकर ही उसमें प्रवृत्त होता है, उसका कहीं भी पतन नहीं होता। महामते, ये जगत चेतना मात्र ही है। इस प्रकार के निश्चय वाला मन जब भोगों का चिंतन त्याग देता है, तब वह शांति को प्राप्त हो जाता है। वास्तव में तो न मन है, न बुद्धि है, न ये शरीर ही है, केवल एकमात्र आत्मा ही सदा विद्यमान है। आत्मा ही ये संपूर्ण जगत है और आत्मा ही कालक्रम है। वह विशुद्ध आत्मा आकाश से भी सूक्ष्म होने के कारण प्रतीत न होने पर भी ध्रुव सत्य है। सूक्ष्म होने के कारण प्रत्यक्ष प्रतीत न होने पर भी ये आत्मा नित्य सत्य चेतन रूप है। अतएव सब प्रकार के लक्षणों से अतीत शुद्ध आत्मा केवल अपने अनुभव से ही जाना जाता है। जहाँ केवल परमात्मा की चेतनता है, वहाँ उसी तरह मन का क्षय हो जाता है। जैसे प्रकाश में अंधकार का नाश हो जाता है, अतः उस आत्मज्ञान की प्राप्ति के लिए वैराग्य से, प्राणायाम के अभ्यास से, विवेक विचार से, दुर्व्यसनों के विनाश से तथा परमार्थ तत्व के भोग से प्राणवायु का निरोध करना चाहिए। जड़ तथा स्वरूपहीन होने के कारण मन सदा ही मरा हुआ है। किंतु आश्चर्य है कि उस मरे हुए मन के द्वारा ही लोग मारे जा रहे हैं। चक्कर के समान घूमती हुई ये मूर्खता की परंपरा बड़ी विचित्र है। आहो, महामायावी मायासुर का भी निर्माण करने वाली ये माया अत्यंत अद्भुत है, जिसके कारण अत्यंत चंचल चित्त के द्वारा भी ये लोक अभिभूत हो रहा है। जब मूर्खता आती है, तब पुरुष सभी आपत्तियों का भाजन हो जाता है। भला अज्ञानी पर कौन सी आपत्ति नहीं आती? देखो, अज्ञान ने ही मूर्खता से इस सृष्टि को उत्पन्न किया है। बड़े क्लेश की बात है कि यह सृष्टि दुर्बुद्धि के कारण मूर्खता के वश में पड़ी हुई उसके द्वारा पीड़ित हो रही। तथापि ये जीव असत्य का अनुवर्तन करके उत्तरोत्तर दुख उठाने के लिए ही इस सृष्टि को उपलब्ध करता है।
मैं समझता हूँ ये मूर्खता में सृष्टि अत्यंत सुकुमार अविचार मात्र से सिद्ध है, अतः एकमात्र विचार से ही इसका बाध किया जा सकता है। श्री राम, इस मूर्ख लोक में सृष्टि के रूप में असत्य रूप मन ही प्रकट हुआ है, अर्थात ये मन का ही विकार है। जो पुरुष उस मन को वश में नहीं कर सकता वे अध्यात्म शास्त्र के उपदेश का पात्र नहीं है। उस पुरुष की बुद्धि चारों ओर से विश्व में ही आरूढ़ है और उतने से ही वह अपने को परिपूर्ण मानती है, इसलिए परमात्मा की ओर अभिमुख नहीं होती, सूक्ष्म वस्तु के चित्त में भी समर्थ नहीं हो पाती, इसलिए उनमें आध्यात्मिक शास्त्र का उपदेश पाने की योग्यता नहीं होती। सर्ग तेरह समाप्त। चौदहवां सर्ग, अन अधिकारी को दिए गए उपदेश की व्यर्थता, मन को जीतने या शांत करने की प्रेरणा तथा तत्वबोध से ही मन के उपशम का कथन, तृष्णा के दोष, वासना से और जीवन मुक्त के स्वरूप का वर्णन। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, रघुनंदन, इस भूतल पर जो मनुष्य पशु पक्षियों के समान धर्मा होकर आहार, निद्रा और स्त्री संग आदि में ही लगे हुए हैं, उन्हें उपदेश देना उचित नहीं। भला मन में ठूठे काठ के निकट कथा का तात्पर्य कहने से कौन सा प्रयोजन सिद्ध होगा? जिन्होंने अपने मन को विश्व में फैला रखा है, उन मनुष्यों में और पशुओं में क्या अंतर है? पशु रस्सी से बांधकर खींचे जाते हैं और मूढ़ चेता मनुष्य आसक्ति के कारण मन के द्वारा विषय की ओर घसीटे जाते हैं। जिन लोगों ने अपने मन को नहीं जीता है, उन्हें सब ओर से दुखदायिनी दशाएं प्राप्त होती हैं। रघुनंदन, जिन्होंने अपने चित्त पर विजय प्राप्त कर ली है, उनके दुख उत्तम विचार के द्वारा दूर किए जा सकते हैं। इसलिए जिसे ज्ञेय तत्व का ज्ञान हो चुका है, वे ज्ञानी पुरुष उनके दुख का मार्जन करने में प्रवृत्त हो। इस त्रिगुणात्मक माया में प्रपंच का आश्रय लेना बंधन में ही डालने वाला है। यदि इसका त्याग कर दिया जाए तो ये भाव बंधन से छुटकारा दिला सकता है। मैं और यह दोनों ही नहीं हैं। इस प्रकार चिंतन करते हुए तुम अनंत आकाश के समान विशाल हृदय वाले आत्मा के रूप में प्रतिष्ठित हो, पर्वत के समान अविचल भाव से स्थित हो जाओ।
यह संपूर्ण जगत परमात्मा ही है, ऐसा जान करके अंतःकरण में उदय होने पर कहाँ चित्त है, कहाँ चित्त है और कहाँ चेतन है, मैं चिन्मय ब्रह्म हूँ, जीव नहीं, क्योंकि वास्तव में एकमात्र पर ब्रह्म परमात्मा के सिवा जीवन नामक कोई अलग पदार्थ नहीं है। यही चित्त की शांति है और इसी को परम सुख कहते हैं। रघुनंदन, यह संसार परमात्मा का ही स्वरूप है, ऐसा निश्चय हो जाने पर निसंदेह चित्त की कोई अलग सत्ता नहीं रह जाती। इस प्रकार परमार्थ तत्व का बोध होने से यह जगत परमात्मा ही है, ऐसा दृढ़ निश्चय हो जाता है। उस दिशा में जैसे सूर्य के प्रकाश से अंधकार का नाश हो जाता है, उसी तरह मन भली भांति गल जाता है। जब तक मन रूपी सर्प इस शरीर में विद्यमान है, तब तक महान भय बना रहता है। योग से उसको मार भगाने का भय के लिए अवसर ही कहाँ रह जाता है। श्री राम, तृष्णा विषलता के समान है। वह बढ़ते हुए महान मोह को देने वाली और भयंकर है। वह मनुष्य को केवल अज्ञान ही देती है। वर्षा ऋतु की अंधेरी रात के समान मन में अनंत विकार उत्पन्न करने वाली ये तृष्णा जब जब प्रकट होती है, तब तब महामोह प्रदान करती है। रघुनंदन, संसार में जो दुरंत, दुर्जर और महान दुख हैं, वह तृष्णा रूपनी विषलता के ही फल हैं। तृष्णा से पीड़ित मनुष्य में दीनता प्रत्यक्ष देखी गई है। वह मन मारे रहता है, उसका तेज नष्ट हो जाता है, वह बहुत नीचे गिर जाता है, वह मोहग्रस्त होता, रोता और गिरता है। निश्चय ही जहाँ तृष्णा रूपनी काली रात नष्ट हो गई है, वहाँ शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की भांति सत्कर्म ही बढ़ते हैं। जिस पुरुष रूपी वृक्ष में तृष्णा रूपी घुन नहीं लगे हैं, उनमें सदा पुण्य रूपी फूल खिलते हैं और वह विकासशील अवस्था को प्राप्त होता है। तृष्णा द्वारा ये सब लोग सूत में बंधे हुए पक्षी के समान देश विदेश में भटकाए जाते, शोक से जर्जर किए जाते और अंतोतगत्वा मारे जाते हैं। जैसे हिरण तिनकों से आच्छादित हुए गड्ढों के ऊपर रखी हुई हरी हरी घास की शाखा को चरने के लिए जाकर उस गड्ढे में गिर जाता है, उसी प्रकार तृष्णा का अनुसरण करने वाला मूढ़ मनुष्य नरक में गिरता है।
बुढ़ापा कितना ही बड़ा हुआ क्यों ना हो, वह नेत्रों को क्षण भर भी उतना जीर्ण अंधा नहीं बनाता जितना हृदय में रहने वाली पिशाची के समान तृष्णा बना देती है, जिसका आकार संपूर्ण दुखों से भरा हुआ है और जो जगत के लोगों के जीवन का नाश करने वाली है, उस तृष्णा को क्रूर सर्पणी के समान दूर से ही त्याग देना चाहिए। दूसरों को मान देने वाले कमल नयन श्री राम, वासना का त्याग ज्ञेय और ध्येय के भेद से दो प्रकार का बताया जाता है। सबको ब्रह्म रूप से समान समझ करके मनुष्य ममता से रहित होकर के जिस वासना क्षय का संपादन करके शरीर का त्याग करता है, वह ज्ञेय नामक वासना क्षय कहा गया है। जो अहंकार में वासना का त्याग करके लोक संग्रहोचित व्यवहार में संलग्न रहता है, वह ध्येय नामक वासना क्षय से युक्त हुआ पुरुष जीवन मुक्त कहलाता है। रघुनंदन, मूल अज्ञान के सहित संकल्प रूप वासना का त्याग करके जो शांति को प्राप्त हुआ है, उस जीवन मुक्त पुरुष को ज्ञेय नामक वासना त्याग से संपन्न समझे। जनक आदि महात्मा ध्येय नामक वासना त्याग का संपादन करके जीवन मुक्त हो लोक संग्रह के लिए व्यवहार में स्थित हुए हैं। ज्ञेय नामक वासना त्याग को संपन्न करके शांति को प्राप्त हुए विधेय मुक्त पुरुष प्रावर स्वरूप पर ब्रह्म परमात्मा में ही स्थित होते हैं। रघुनंदन, पूर्वोक्त दोनों ही त्याग समान हैं। दोनों ही प्रकार के त्याग वाले पुरुष मुक्त पद पर प्रतिष्ठित हैं। ये दोनों ही ब्रह्म भाव को प्राप्त होते हैं और दोनों ही चिंता एवं ताप से छुटकारा पा चुके हैं। एक ध्येय नामक वासना क्षय से युक्त पुरुष इस देह के रहते हुए ही जीवन मुक्त होकर के शोक और चिंता से रहित हो जाता है और दूसरा ज्ञेय नामक वासना क्षय से युक्त पुरुष देह त्याग के अनंतर मुक्त ब्रह्म के स्वरूप में स्थित होता है, उसे विधेय मुक्त कहते हैं। जो समय के अनुसार निरंतर प्राप्त होने वाले सुखों और दुखों में हर्ष और शोक के वशीभूत नहीं होता, वही इस लोक में मुक्त कहा जाता है। जिस पुरुष का इष्ट वस्तुओं में राग और अनिष्ट वस्तुओं में द्वेष नहीं होता, वह मुक्त कहलाता है। जिस पुरुष का अहंता ममता को लेकर के ग्रहण और त्याग रूप संकल्प क्षीण हो गया है, वह जीवन मुक्त कहलाता है। हर्ष, अमर्ष, भय, क्रोध, काम और कायरता की दृष्टि से ही जो रहित है, वह जीवन मुक्त कहलाता है। श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, भारद्वाज, महर्षि वशिष्ठ जब इतना उपदेश दे चुके, तब दिन बीत गया, सूर्य अस्ताचल को चले गए। उस सभा के सभी सदस्य मुनि को नमस्कार करके सायकालिक उपासना के निमित्त स्नान करने चले गए और रात बीतने पर सूर्य की किरणों के उदय के साथ ही फिर उस सभा भवन में आ गए। सर्ग चौदह, पंद्रह, सोलह समाप्त हुआ। सत्रहवें सर्ग में जीवन मुक्ति की प्राप्ति कराने वाले विभिन्न प्रकार के निश्चयों तथा सब कुछ ब्रह्म ही है, इस परमार्थ स्थिति का वर्णन। श्री विशेष जी कहते हैं, श्री राम जो विधेय मुक्त हैं, ये वाणी के विषय नहीं होते। श्री त्याग करके साक्षात पर ब्रह्म स्वरूप हो जाने के कारण उनकी महिमा तक वाणी की पहुँच नहीं हो पाती, इसलिए उनकी स्थिति का वर्णन नहीं किया जा सकता। अतः तुम इन जीवन मुक्ति का वर्णन सुनो। संसार सत्य है, ये समझते हुए जिसके कारण विषय भोगों के भोगने में दृढ़ भावना होगी है, ऐसी तृष्णा द्वारा जीव की जो बाह्य पदार्थ में उसकी सत्ता को लेकर के आ सकती है, उसे आचार्य लोग सुदृढ़ संसार बंधन कहते हैं। जीवन मुक्त के शरीर के अंतःकरण में भोग पदार्थ मिथ्या है। इस निश्चय से हृदय में भोग संकल्प रहित और बाह्य संसार में विहार करने वाली स्फुरना हुआ करती है। महामते श्री राम, ये मुझे प्राप्त हो, इस प्रकार की जो हृदय में भावना है उसे तुम तृष्णा और संकल्प नामक श्रृंखला समझो। उस तृष्णा का सत्य और असत्य सभी पदार्थों में सदा त्याग करके जो परम उदार हो गया है, वह महामनस्वी पुरुष जीवन मुक्ति पद को प्राप्त करता है। श्री राम, विचारवान पुरुष के हृदय में चार प्रकार का दृढ़ निश्चय होता है। पहला निश्चय यह है कि मैं सिर से लेके पैर तक माता पिता के द्वारा रचा गया। ये असत दृष्टि है, इसके कारण मनुष्य को बंधन प्राप्त होता है। मैं देह, इंद्रियाँ आदि सब पदार्थों से रहित तथा सूक्ष्म से भी सूक्ष्मतर हूँ। ऐसा जो दूसरा निश्चय है, ये साधु पुरुषों को मोक्ष की प्राप्ति कराने वाला होता है। रघुनंदन, जगत के सब पदार्थ मुझ अविनाशी परमात्मा के ही स्वरूप हैं।
इस तरह का तीसरा निश्चय ही मोक्ष की ही प्राप्ति कराने वाला है। अहंकार अथवा ये सारा जगत सदा आकाश के सामान्य शून्य ही है। ऐसा जो चौथा निश्चय है, वह भी मोक्ष की ही सिद्धि को का कारण होता है। इन चार निश्चयों में जो पहला है, उसे बंधन कारक कहा गया है। शुद्ध भावना से उत्पन्न हुए शेष तीन प्रकार के निश्चय मोक्षदायक बताए गए हैं। महामते, मैं आत्मा ही सब कुछ हूँ। इस प्रकार का जो निश्चय है, उसे पाकर ही मेरी बुद्धि फिर कभी विषाद को नहीं प्राप्त होती। आत्मा की महिमा ऊपर, नीचे और अगल बगल में सर्वत्र व्यापक है। सब आत्मा ही है। ऐसे आंतरिक निश्चय से युक्त व पुरुष कभी बंधन में नहीं पड़ता। जैसे अपार महासागर पाताल तक जल से भरा हुआ है, ऐसे ही ब्रह्मा से लेकर कीट पतंग तक सारा जगत परमात्मा से परिपूर्ण है। इसलिए एकमात्र ब्रह्म ही नित्य और सत्य है, उससे अतिरिक्त जगत की कोई सत्ता नहीं है। ठीक वैसे ही जैसे सारा समुद्र जल ही है, उससे भिन्न तरंग आदि कुछ नहीं है। जैसे सोने के कड़े, बाजूबंद और नपोर आदि सन से भिन्न नहीं है, उसी तरह वृक्ष, तृण आदि कोटि कोटि पदार्थ आत्मा से भिन्न नहीं है। परमात्मा में अद्वैत शक्ति ही द्वैत और अद्वैत के भेद से जगत निर्माण की लीला को करती हुई विस्तार को प्राप्त होती। वास्तव में ना तो अहंकार है और ना ये जगती है, ये सब कुछ केवल निर्विकल निर्विकार शांत विज्ञान आनंद घन ही प्रकाशित हो रहा है। ये संसार ना तो सत है और ना सत ही है। सदा यही समझना चाहिए, परम अमृत अनादि सब ज्योतियों को प्रकाशित करने वाला अजर अजन्मा अचिंत्य निष्कल निर्विकार संपूर्ण इंद्रियों से रहित प्राणों का भी प्राण समस्त संकल्पों से रहित कारणों का भी कारण नित्य उदित परमात्मा व्यापक चिन्मय जगत प्रकाश स्वरूप आकाश में परिपूर्ण अनुभव का बीज कारण अपने आप में ही अपने आप का अनुभव करने योग्य आंतरिक आनंद अनुभव स्वरूप ब्रह्म ही तुम, मैं और जगत है, उससे भिन्न कुछ नहीं है। इस प्रकार का निश्चय तुम्हें करना चाहिए। सर्ग सत्रह समाप्त हुआ।
अठारहवां सर्ग, महापुरुष के स्वभाव का वर्णन तथा अनासक्त भाव से संसार में विचरने का उपदेश। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, माँ बाहु श्री राम, जिनका चित्त एकाग्र है तथा जो काम क्रोध आदि कुदृष्टियों से आहत नहीं हुए हैं, इस संसार में लीलापूर्वक विचरने वाले उन महापुरुषों का नीचे लिखे हुए स्वभाव बताया जा रहा है। जीवन मुक्त चित्त वाला मुनि इस संसार में विचरण करता हुआ भी आदि मध्य अंत में सदा ही रसहीन जो जगत की अवस्थाएँ हैं, उनको उपहास के योग्य समझे। जो ना तो प्राप्त हुई प्रिय वस्तु का अभिनंदन करता है, न अप्रिय से द्वेष करता है, न नष्ट हुई वस्तु के लिए शोक करता है और न प्राप्त वस्तुओं को पाने की इच्छा ही करता है। सदा मननशील रह करके कर्तव्य कर्म में आलस्य छोड़ करके प्रवृत्त होता है। वह पुरुष संसार में कभी दुखी नहीं होता। जो पूछने पर प्रस्तुत विषय का प्रतिपादन करता है, ना पूछने पर मौन होके सूखे काठ की भांति अविचल भाव से स्थित रहता है तथा इच्छा और अनिच्छा के बंधन से मुक्त है। वह पुरुष संसार में दुखी नहीं होता। जो सबके अनुकूल बोलता, किसी के पूछने या प्रेरणा करने पर सुंदर उक्तियों द्वारा समाधान करता और प्राणियों के मनोभाव को समझ लेता है, वह पुरुष संसार में दुखी नहीं होता। वह परम पद में आरूढ़ होकर जगत के क्षण भंगुर अवस्था को अपनी शांत बुद्धि के द्वारा हंसता हुआ सब देखता है। रघुनंदन, जिन्होंने अपने चित्त को जीत लिया है और परावर स्वरूप पर ब्रह्म परमात्मा का साक्षात्कार करके जो महात्मा हो गए हैं, उन्हीं का ऐसा स्वभाव मैंने तुम्हें बताया है। अपने चित्त को ना जीतने वाले मूढ़ मनुष्यों के जो यज्ञ आदि कर्म हैं, वे फल की कामना से युक्त होते हैं, नाना प्रकार के दंभ, मान, मद आदि दुर्गुणों से भरे होते हैं, अतः पुनर्जन्म आदि के कारण होने वाले सुख दुखों से परिपूर्ण हुआ करते हैं। इसलिए हम उन मूढ़ मनुष्यों के उद्धार का कोई उपाय नहीं बता सकते। रघुनंदन, तुम तो भीतर से सब आशाओं का त्याग करके वीतराग और वासना शून्य होकर बाहर से समस्त सत्कर्मों का एवं सदाचारों का ठीक ठीक पालन करते हुए संसार में विचरो। श्री राम, तुम उदार सदाचारी समस्त शास्त्रीय कर्मों का भली भांति आचरण करने वाले तथा भीतर संपूर्ण कामनाओं और आसक्तियों से शून्य होकर संसार में विचरण करो। रघुनंदन, तुम सब पदार्थों का यथार्थ रहस्य एवं अंतर जान चुके हो, इसलिए जैसी अभीष्ट हो वैसी ही दृष्टि से देखते हुए अनासक्त भाव से संसार में विचरो। श्री राम, अहंकार से रहित अपने वास्तविक स्वरूप में स्थित आकाश के समान निर्लेप एवं निर्मल तथा कलंक से दूर रह करके संसार में विचरण करो। राघव, सैकड़ों आशा रूपी पाशा से नित्य मुक्त, सब पदार्थों में सम तथा बाहर प्रजाओं के हितकर कार्यों में तत्पर रह करके तुम लोक में विचरो। वास्तव में जीवात्मा का ना तो बंधन है न मोक्ष ही है। ये मिथ्या माया इंद्रजाल की भांति संसार में भटकाने वाली है। आत्मा तो सर्वथा एक रूप सर्वव्यापी और आसक्ति के बंधन से रहित है, फिर उसका बंधन कैसे हो सकता है? और जब वह बंधा ही नहीं है तब किसके लिए मोक्ष का विधान होगा? यह भ्रांत रूप विशाल संसार यथार्थ तत्व को न जानने के कारण अज्ञान से ही उत्पन्न हुआ है। यथार्थ तत्व का ज्ञान होने से ये उसी तरह नष्ट हो जाता है जैसे रस्सी का ज्ञान होने से उसमें सर्वबुद्धि नष्ट हो जाती है। तुम अनंत सत स्वरूप एवं आकाश के समान व्यापक हो। ज्वालाओं के मध्य भाग की भांति प्रकाशमान एवं नित्य शुद्ध हो। तुम्हारा स्वरूप किसी की दृष्टि में नहीं आता। तुम सूक्ष्म स्वरूप होकर संपूर्ण जगत के पदार्थों के भीतर उसी प्रकार स्थित हो जैसे मुक्त हार के सभी मोतियों में एक ही सूत समाया हुआ है। महाबाहो श्री राम, ये शत्रु है, ये मित्र है, ये अपना है, ये दूसरा है, ये तुम हो, ये मैं हूँ इत्यादि भावनाएं यहाँ उसी प्रकार सत्य नहीं है जैसे दृष्टि दोष के कारण होने वाला दो चंद्रमा आदि का दर्शन। सर्ग अठारह समाप्त।